हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आप लोगों ने कहा था कि कुछ डीआईवाई रिलेटेड एंड कुछ back to school related video लाओ, तो आज का वीडियो उसी से रिलेटेड है, मतलब वही है back to school DIY supplies. तो चलिए सबसे पहले रिक्वायर्ड थिंग्स ले लेते हैं और उसके बाद स्टार्ट करते हैं DIY. Different sketch pens, colour pencils, brush pens और कलर पेंसिल्स, पेंसिल वगैरह एंड स्टिकर शीट। तो ये वाले फोल्डर में वो सारी Washi Tapes है जो मैंने पहले से लेकर अभी तक बनाई है। <laughs> कुछ कुछ ऑफकोर्स यूज़ हो गई है, लेकिन कुछ कुछ बाकी है। तो वो सारी Washi Tapes हम कहाँ पर लगाने वाले हैं? वो हम लगाने वाले हैं पेंसिल्स पर, पेंसिल्स को डेकोरेट करने के लिए। तो ये थ्री पेंसिल्स पर मैं लगाने वाली हूँ Washi Tapes. सबसे पहले ये वाली डिज़ाइन। वैसे ये वाली Washi Tapes जब मैंने डीआईवाई बनाई थी तब का वीडियो तो आपने देखा होगा ना। तो बस मैंने पेंसिल की साइज़ का कट किया एंड then paste कर दिया और हमारी एक डेकोरेटिव पेंसिल रेडी हो गई। और अगर हमें ऐसा लगे कि नॉर्मल वाली पेंसिल को कुछ हमें चेंज करना है तो भी हम इस तरह से वाशी टेप से डेकोरेट कर देंगे ना, तो काफ़ी मस्त लगेगा। नेक्स्ट है ये वाली पेंसिल। इसमें मैंने पिंक तो लगाया ही, बट उसका ना लेंथ इतना ही था, तो मैंने सोचा और ऊपर कुछ डिफरेंट बनाते हैं। पिंक के साथ मैंने सोचा स्काई बहुत अच्छे से जाएगा, तो वो वाली वाशी टेप कट करके लगा ली एंड then yellow वाली भी लगा ली। और सेकंड वाली पेंसिल भी कुछ हट के तरीके से रेडी हो गई, because उसमें थ्री डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आए तो काफ़ी मस्त लग रही है ना। और ये गोल्डन लाइनिंग्स वाली वाशी टेप मैं कट कर रही हूँ थर्ड डीआईवाई के लिए, I mean third decoration के लिए। और वो पेस्ट भी कर दिया। पूरी पेंसिल वाइट एंड गोल्डन, काफी मस्त लगेगा ना। So all three pencils are ready. Decorate तो हो गई है। आपको कौन सी ज्यादा पसंद आए मुझे कमेंट करके बताना। नेक्स्ट डीआईवाई में सबसे पहले करना है क्राफ्ट पेपर यूज। तो चलो कर लेते हैं कोई एक कलर का क्राफ्ट पेपर चूज। मुझे ना थ्री रेक्टेंगल्स कट करने थे, तो मैं लाइंस ड्रॉ कर रही हूँ एंड जो विथ है ना वो तो रहेगी, ये स्केल है उतनी ही। सो थ्री लाइंस ड्रॉ तो हो गई है, अब कर लेते हैं उसको कट। तो हो गए हमारे थ्री सेम साइज के रेक्टेंगल्स कट। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैं क्या बनाने वाली हूँ, तो इस तरह से फोल्ड करके मैं बना रही हूँ मिनी नोटबुक के pages. Yes, you guessed it right. तो हम पूरी मिनी नोटबुक ही बनाने वाले हैं। एक रेक्टेंगल के पेजेस तो बना लिए, इसी तरह से और दो भी बना लिए। कोई भी एक लिया, उसमें से एक एंड में ग्लू लगा के दूसरा वाला पेस्ट कर दिया। तो ऐसे सारे पेजेस मिक्स हो गए और इसी तरह से थर्ड वन को भी सेकंड वन के साथ पेस्ट कर दिया। तो टोटल इतने हैं वो नोटबुक के पेजेस। अब ये है ग्लिटर शीट, ये है ग्लिटर शीट, बट ये नॉर्मल वाली ग्लिटर शीट में कैसे हैंड में ग्लिटर्स आते हैं वैसी वाली नहीं है, इसमें ना हैंड में ग्लिटर्स नहीं आते हैं। तो पेज की साइज़ का मार्किंग करके मैंने कट कर लिया। अब इसे तो हम थोड़ा सा कट करके पेस्ट करने वाले हैं नोटबुक के कवर पर, बट उसके लिए सबसे पहले नोटबुक का कवर तो बना ले। ग्लिटर शीट की हेल्प से दो रेक्टेंगल्स तो बना लिए और साथ में पेजेस की हाइट मेजर करके उतना भी मैंने ड्रॉ कर लिया। बस अब ये ड्रॉ किया हुआ पूरा मैंने कट कर लिया एंड बीच में जो स्टैंडिंग लाइंस वाले मैंने मार्किंग बनाए थे तो वहाँ से मैंने फोल्ड कर लिया, मतलब कुछ इस तरह से। और बस फिर तो फ्रंट एंड बैक पर ग्लू लगा के मैंने पेस्ट कर दिया।
तो अब ये मिनी नोटबुक कुछ ऐसी लग रही है। अब इसे थोड़ा डेकोरेट करना तो बनता है ना। तो ग्लिटर शेड में पीछे मैंने मार्किंग्स कर लिए जहाँ जहाँ से कट करना है और बस वो फिर कट कर लिया। चलिए तो अब ये फ्रेम को कर देते हैं पेस्ट। और मैंने सोचा फ्रेम पेस्ट कर दिए तो कुछ डेकोरेशन तो बनता है ना। तो सबसे पहले स्केच पेन की हेल्प से लाइनिंग्स की ऐसे, और एक DIY washi tape को थोड़ा सा कट करके मैंने यहाँ पे पेस्ट किया और हमारी एकदम ही मिनी साइज वाली नोटबुक रेडी है। तो अब मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट DIY की तरफ। तो ये मैं बनाने वाली हूँ Name Labels. तो मैंने मेजरमेंट रखा है सिक्स बाई नाइन का, आप छोटा या बड़ा मेजरमेंट भी रख सकते हैं। और हर एक नेम लेबल में नीचे एंड ऊपर थोड़ी सी गैप रख के मैंने लाइंस बना ली क्योंकि मुझे ड्रॉ करना था कुछ। तो सबसे पहले मैंने सन एंड क्लाउड किया, स्टार्स भी किए, then rainbow theme बनाई, कुछ flowers, petals and leaves, then last वाले में बुक बनाई एंड साथ में एक पेंसिल भी। अब आती है उसकी बॉर्डर डेकोरेशन की बारी। तो मैंने कुछ इस तरह से सारे में डेकोरेट किया। और हाँ, मैंने सारे में ना एक्चुअली सेम नहीं रखा है, अगर हमें सेम रखना है तो भी हम रख सकते हैं, बट मैंने सोचा कि सब डिफरेंट लगे तो डिफरेंट डिफरेंट बॉर्डर्स बनाते हैं। वैसे ये जो Name Labels हम बुक्स पर लगाते हैं वो आपको DIY बना के फिर लगाने बहुत अच्छे लगते हैं, लाइक अभी मैं जैसे कर रही हूँ वैसे, या फिर रेडीमेड ही डायरेक्टली लगाने बहुत अच्छे लगते हैं। तो पेंसिल से तो एक बार ड्रॉ हो गया है, अब ये वाली मार्कर से मैं सबको बॉर्डर्स देने वाली हूँ। और मैं हर बार यूज़ करती हूँ ऐसी मार्कर ही, अगर हमें ब्लैक पेन यूज़ करनी है तो भी हम यूज़ कर सकते हैं। कुछ मार्कर के पॉइंट्स ना बहुत थिक होता है तो ड्रॉ करने में बहुत मज़ा नहीं आता, लेकिन ये वाली मार्कर का पॉइंट एकदम थिन है तो लाइक बहुत मस्त हो जाता है। तो ब्लैक एक बार ट्रेस करके मार्कर से फिर मैंने उसमें कलरिंग करना स्टार्ट किया, लेकिन उससे पहले इरेज करना भी इम्पोर्टेंट है पेंसिल की लाइंस, तो वो कर लिया। चलिए तो अब फाइनली स्टार्ट करते हैं कलरिंग। वैसे कलरिंग में करने वाली हूँ स्केच पेन से भी एंड कलर पेंसिल से भी।
Living life every day, late at night, not okay.
Actually rainbow में मैंने जो ब्लू किया क्लाउड्स में वो थोड़ा ज़्यादा ही डार्क ब्लू हो गया, तो फिर मैंने वाइट जेली रोल पेन से थोड़ा सा उसको लाइट बना दिया। वैसे ये रेनबो थीम काफ़ी मस्त लग रही है ना। अब फाइनली ये एक स्टिकर रहा है कलरिंग करने के लिए स्केच पेन से, और मैं सोच रही थी कि इसके बाद ना कलर पेंसिल से थोड़ी सी बॉर्डर में भी कलरिंग कर लूँ, बट मैंने सोचा कलरिंग से पहले सबसे पहले लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं। तो अभी तो मैं ड्रॉ कर रही हूँ पेंसिल से लाइंस, फिर हमें क्या क्या लिखना है उस अकॉर्डिंग हम लाइंस को स्केच पेन या फिर मार्कर पेन से ट्रेस भी कर सकते हैं। तो अब मैंने सारी बॉर्डर्स में कलरिंग करना स्टार्ट कर दिया है एंड मैंने थोड़े डिफरेंट कलर्स यूज़ किए हैं, जैसे कि peach colour, mint colour, then yellow में थोड़ा सा ब्राइट वाला येलो यूज़ किया है एंड ये वाला, क्योंकि मुझे ना काफ़ी डिफरेंट इफेक्ट देनी थी हमारे Name Labels को।
और फिर मैंने Name Labels को कट कर लिए। सो, हमारे back to school different themes वाले Name Labels रेडी है।
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better.
अब नेक्स्ट हम बनाने वाले हैं Washi Tapes, जिसके लिए मैंने ली है ये सेल्फ एडेसिव शीट, या फिर हम इसे स्टिकर शीट भी बोल सकते हैं, और डिफरेंट साइज़ की लाइनिंग्स मैंने बना ली है। तो जैसे जैसे मुझे आइडिया आता जा रहा था कि मैं क्या क्या डिज़ाइंस बनाऊँ, मैं यहाँ पे रफली बनाती जा रही थी पेंसिल से। वैसे कुछ लोग Washi Tapes इस तरह से भी बनाते हैं कि नॉर्मल वाले पेज में, मतलब जो पेज सेल्फ एडेसिव नहीं है उसमें बना के फिर वो कट करके एंड ग्लू से पेस्ट करते हैं। तो आप किस टाइप से बनाते हैं? ये फिफ्थ वाले में मैं क्या डिज़ाइन बना रही हूँ <laughs> वही आप सोच रहे हैं ना, तो ये आपको तब पता चलेगा जब मैं वहाँ पर परमानेंट मार्कर से ट्रेस करूँगी। वैसे अगर हिंट दूँ तो जिससे मैं ये वाशी टेप डिज़ाइंस बना रही हूँ, जिससे हम कलरिंग करेंगे, वो बनाया है। और हाँ, फर्स्ट में बॉर्डर इसीलिए नहीं बनाई क्योंकि मैं उसमें डायरेक्टली कलर पेंसिल्स या फिर स्केच पेन्स यूज़ करने वाली हूँ। I think brush pen ज़्यादा अच्छी रहेगी ना, क्योंकि उससे बहुत अच्छे से और फटाफट हो जाएगा। तो ये है फिफ्थ वाशी टेप की डिज़ाइन। ये मैं बना रही हूँ कलर पेंसिल्स, I mean बना ली मैंने। तो मार्कर से सारी बॉर्डर्स बन गई है, इसीलिए अब हम इरेज कर लेंगे पेंसिल की लाइनिंग्स को। वैसे मैं तो कलर्स में ना सब कुछ यूज़ करती हूँ, मतलब पेंसिल कलर्स भी यूज़ करती हूँ, स्केच पेन्स, ब्रश पेन्स, जो जिसमें ज़्यादा मुझे कंफर्टेबल लगे वो यूज़ करती हूँ। तो आप इस तरह से रखते हैं या फिर आप ऐसा रखते हैं कि इसमें सिर्फ कलर पेंसिल से कलर करूँगी, इसमें सिर्फ स्केच पेन से कलर करूँगी, मुझे कमेंट करके बताना। एप्पल में मैंने सोचा थोड़ी सी लाइटिंग इफेक्ट देते हैं, तो उसके लिए मैंने white jelly roll pen use की। ये सारे राउंड्स है ना, उसके बैकग्राउंड में मैंने सोचा कि ब्लैक मार्कर पेन से थोड़ी सी लाइनिंग्स कर लेते हैं। थोड़ी सी नहीं, वैसे ज़्यादा मैंने लाइनिंग्स बनाई क्योंकि I thought कि वैसी बहुत अच्छी लगेगी। और राउंड्स में कुछ डिफरेंट कलर्स किए, जैसे कि मिंट, देन थोड़ा सा dark blue, peach colour and grey. चलिए अब नीचे जो सारी कलर पेंसिल्स है उसमें फटाफट कलर हो जाए।
वाह, ये कलरिंग तो इतना फटाफट हो रहा है।
और ये सारे मैंने कलरिंग्स किए स्केच पेन से। और फर्स्ट वन में मुझे बनानी थी कुछ इस टाइप की डिज़ाइन, तो सारे राउंड राउंड्स एंड कुछ इस टाइप की इफेक्ट भी देनी थी ग्रेडियंट वाली, तो मैंने सोचा कि डायरेक्टली ब्रश पेन से ही करेंगे। वैसे कैसी लग रही है इफेक्ट? ये सारी कलर पेंसिल्स के बैकग्राउंड में मैंने कर लिया ग्रे कलर की लाइनिंग्स, और पेंसिल्स में भी फिर मैंने ब्लैक मार्कर से लाइनिंग्स बना ली। सो बन गई है हमारी सारी back to School थीम वाली Washi Tapes. एक्चुअली ये Washi Tapes में से आप कौन से DIY बनाने वाला है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना।
नेक्स्ट DIY के लिए मैंने यहाँ पर कुछ रखा है, उसमें से लेना है, वो है price tags. So price tags में से हम बनाने वाले हैं Bookmark. तो उसके लिए मैंने ये वाली साइज़ का प्राइस टैग चूज़ किया एंड उसको ले लिया। तो पहले मैंने सोचा कि उस पर ना पेंट करते हैं वाइट कलर का, बट मैंने सोचा उसको करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, उससे अच्छा है ये जो सेल्फ एडेसिव स्टिकर शीट है ना उसको ही उस साइज़ में कट करके फिर पेस्ट कर देता है। काफ़ी ईजी वाला मेथड है ना ये। तो बस कट कर लिया एंड मैंने दो इसलिए बनाया क्योंकि एक आगे पेस्ट करना है एंड एक पीछे भी पेस्ट करना है। सो पील ऑफ किया एंड पेस्ट कर लिया। अब मेरे माइंड में डिज़ाइंस तो एक्चुअली काफ़ी थी Bookmark पर बनाने के लिए, लेकिन मैंने उसमें से चूज़ की एक डिज़ाइन जो मैंने अभी तक नहीं बनाई है। बट ये सबसे पहले साइड साइड से स्टिकर शीट को थोड़ा सा कट कर लिया एंड फिर उसमें बीच में होल कर लिया और मैंने मार्किंग्स भी ले लिए कि कहाँ कहाँ पर वो डिज़ाइंस मुझे बनानी है, आई I mean कहाँ पर कहाँ पर मुझे कलरिंग्स करना है। तो चलो अब स्टार्ट कर देते हैं। उसके लिए फाइव डिफरेंट शेड्स लिए मैंने ब्लू कलर के, और क्योंकि स्केच पेन्स में मेरे पास इतने सारे शेड्स थे नहीं तो मैंने प्रीफर की कलर पेंसिल्स। अब आई थिंक आपको पता चल गया होगा ना, तो जल्दी जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि मैं क्या बना रही हूँ। और ये डिज़ाइन बन गई है और साइड साइड से पेंसिल की लाइनिंग्स इरेज करके मैंने एक वुलन थ्रेड चूज़ किया, आई I mean एक कलर का, जो मैंने सोचा इसके साथ काफ़ी अच्छे से जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बना रही हूँ टेसल और थोड़ा ज़्यादा वुलन थ्रेड मैंने कट कर लिया क्योंकि यहाँ से मुझे थोड़ा सा रखना था फॉर Bookmark. और ये वाला Bookmark ना मैंने थोड़ा सा डिफरेंट वे में किया है। तो बस नॉट करके मैंने कर लिया कट यहाँ से, तो हमारा टेसल रेडी हो गया है एंड उसके साथ साथ हमारा Bookmark भी रेडी है। उसमें कुछ मस्त सेंटेंस लिखना तो बनता है ना, तो मैंने लिखा education is the key to success. And लिखते लिखते मुझे लगा कि लास्ट वाला जो एकदम डार्क ब्लू है ना वो थोड़ा ज़्यादा ही डार्क है, तो उसमें वाइट कलर की जेली रोल पेन से लिखा हुआ ज़्यादा अच्छे से लगेगा। And finally it is ready. So finally सारे DIYs बन गए हैं, back to School DIYs। ये है washi tapes, then name labels. DIY washi tapes हमने अप्लाई की पेंसिल्स पर, फिर Bookmark एंड ये मिनी वाली बुक। इन सब में से आपको सबसे ज़्यादा कौन सा पसंद आया मुझे कमेंट करके बताना। और मुझे वैसे ये वाली मिनी बुक बहुत पसंद आई। और मिलता है कल दोपहर एक बजे। Bye bye.